फ्रेंड्स आज के इस स्पेसिफिक वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ GMB Everywhere टूल के बारे में आपने बिल्कुल सही सुना हम जब Google My Business यूज़ करते हैं उसको efficiently यूज़ करने के लिए हमें different different tool यूज़ करना होता है गूगल माई बिजनेस में जो different different हम टूल यूज़ करते हैं उसमें से एक most popular tool है वो है GMB Everywhere आज के इस specific वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस टूल को आपको कैसे यूज़ करना है इसमें क्या-क्या features है और इस टूल को यूज़ करके आपको क्या benefits मिलेगा आप कैसे efficiently इस टूल को यूज़ कर सकते हैं यह इन डिटेल्स में इस वीडियो में बताने बाला हूँ वीडियो important है प्लीज एंट तक बने रहना So friends मेरे screen पे आप देख सकते हैं यह जो tools में आपको बता रहा था इंट्रो में यह है GMB Everywhere यह tools के link है आपको इस टूल का link जो है मेरे affiliate वाले link जो है आपको इस वीडियो के description पे मिल जाएंगे आप वहां से ले सकते हैं यहाँ यहां पर आपको टाइप करना है GMB Everywhere.com यहां पर आप टाइप कर लिजिए जो आपको convenient है तो यह GMB Everywhere.com यह tools है यहां पर सबसे पहले जो है मैं आपको explain करूँगा कि इस tool का क्या feature है तो एक बार आप इस features का समझ लिजिए फिर आपको accurately आपको पता चलेगा कि यह tools आपको किस तरीके से help करेगा सबसे पहले यहां पर इस tools का जो features है यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको किसी भी business का primary category और secondary category जो है यह find out करने में आपको help करेगा बिंग है digital marketer या फिर GM अगर आप किसी का manage करते हैं तो primary category और secondary category राइट तरीके में या फिर राइट primary category secondary category find out करना बहुत जरूरी हो जाता है अगर आप top पर rank करना चाहते हैं और आपने wrong primary category और secondary category select किया तो आप rank नहीं कर पाएंगे ऐसे case में जो top पर rank कर रहे हैं उनका primary category और secondary category अगर आपको मिल जाता है तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा Friend, आपके लिए good news है मैं लाया हूँ Google My Business का mastery course आप सभी लोगों के लिए अगर आप Google My Business एक professional way में सीखना चाहते हैं जिसके तहर आपको किसी भी type का business का आप Google My Business accounts create कर सकते हैं आप Google My Business profile को verify कर सकते हैं, number like कर सकते हैं, rank कर सकते हैं, खुब सारे lead generate कर सकते हैं और निकली तो आपके लिए good news है क्यूंकि मैं आपको सिखा रहा हूँ Google My Business mastery जिसमें आप इस course को सीख के आपका business को आप the next level के लेके जा सकते हैं और specifically अगर आप digital marketer freelancer है तो इस course के माज़नम से आप अपना digital marketing या freelancing journey जो है, specifically Google My Business के लिए आप स्टूरू कर सकते हैं इस course को बहुत ही specifically इस चीज को धान में रखते हुए हमने डिजाइन्स किया हुआ है इस course का अभी offer price स्री 1500 रुपीच है, actual price 4000 रुपीच है आप इस वीडियो के description के इस course का link है, वीडियो के बाद बात आप ज़रूर चेक करें जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा complete Google My Business mastery इस उसको कैसे find out करोगे, यह tool आपको help करेगा, वो मैं आपको practical करके दिखाऊंगा कैसे, पहला यह बहुत ही बहुत ही बढ़िया feature से जो इस tools आपको help करेगा, और यह free मैं आपको primary category, secondary category दे देगा, paid भी है, free भी है, उसके बाद सबसे एक important point मुझे यहाँ पर इस tool का लगा वो है review audit, बहुत सारे लोगों को review audit क्या है, वो मालूम नहीं है, यह review audit कर देगा, review audit यानि जैसे मैं बहुत सारे वीडियो में मैंने बताया हुआ है, कि आपका ranking factor को review जो है directly impact करता है, यानि आपके review में कितने keywords है, कौन से keywords का कितना density है, और कौन से keywords जो है, आपको आपके review क अंदर add करने चाहिए, तो आपका completely review, उसके numbers के साथ साथ, keywords के साथ साथ, completely review audit ये करके देगा, इससे आपको समझ में आएगा, कि next जो आप review लाने वाले हैं, या फिर आगे आप 500 जो client को आप अप्रोच करेंगे review के लिए, तो किस type के review होना चाहिए, यह यहाँ पर आपको clarity दे देगा, यह बाले tools, तो यह बहुत यह awesome है, बहुत यह awesome है, यह मेरा personal favorite है, उसके बाद यह जो tools आपको help करेगा, आपका Google business profile का basic SEO audit का यह help करेगा, तो यह भी important है, हरे Google business profile को rank करने के लिए, उसको audit करना बहुत जरूरी होता है, तो यह जो tools है, मतलब किसी भी profile को audit करने मे यह बहुत help करेगा, उसके बाद जो next important feature है, इस specific tool का, वो post audit करता है, आप सब लोगों को मालूब है कि Google my business में हम post करते हैं, और जैसे अंधरे में तीर मारते हैं, most of the लोग ऐसे काम करते हैं, लेकिन post को भी audit किया जाता है, यानि आपने कितने post किये, week में कितने post किये, month में क कितने post किये, आपके competitors ने कितना post किया, आपके post के अंदर क्या-क्या keywords है, तो post का strategy क्या होना चाहिए, यह पूरा audit करके देदेगा, एगर ABX ranking factor का बहुत important signal है, तो post audit करके देदेगा, उसके बाद सबसे important features है, यह है teleport, teleport का मतलब यह हो गया, कि आपका Google business profile, specifically, कौन से area में, कौ से keyword पे यह बता देगा, most of the case में क्या होता है, कि अगर हम being a digital market और किसी के account manage कर रहे है, समाल जे कि मैं मुंबाई में हूँ, और मैं दुबाई का किसी client का account manage कर रहा हूँ, हो सकता है मैं मुंबाई में बैठके search कर रहा हूँ, तो search result अलग दिखा सकता है, incognito mode में search करने से भ आपको accurately पता चल जाएगा, कौन सा keywords में, आप कितने kilometer के radius में, कौन से position पे आप rank करने हैं, यह आपको बहुत अच्छे से जो है, बता देगा, so मोटा मोटी यहाँ पे जो मैंने इस tool का features के बारे में बात किया, इतने सारे features इस tools में आपको मिल जाएगा, so बहुत अच्छा tool से, आप मैंसे इस tool को free या paid दोनों तरीके में अगर आप यूज करना चाहेंगे, तो आप यूज कर सकते हैं, मैं बहुत सारे टाइम इस tool को यूज भी करता हूँ, इसकलिए मैं आपको share कर रहा हूँ, अब चलते हैं, इस tool को use कैसे करोगे, feature समझ में आ गया, use करने के इस link को paste कर देना है, देखें, मने इस link को paste किया, paste करने के बाद यहाँ पे देखिए, clearly लिखा हुआ है कि GMB audit for local SEO, मतलब यह आपका Google My Business के लिए ही यह tool है, यह clearly यहाँ पे लिखा हुआ है, और यहाँ पे देखिए लिखा है, install Chrome extension, मतलब इसको यह जो tool है, इसको install करना यहाँ पे install Chrome extension जो लिखा हुआ है, इस पे click करना है, install Chrome extension पे जैसे click करेंगे, देखिए यह install का options आजाएगा, मैंने click किया वहाँ पे, तो इस type के page open हो गया, और यहाँ पे add to Chrome जो है, आपको करना है, जैसे आप add to Chrome करेंगे, यह जो है, आपके Chrome में, यह extension जो है, यह add हो जाएगा, फिर जाके आप इसको जो है, यूज कर पाएगे, तो यह जो step मैंने आपको बताए, यह step को आपको perform करना है, क्योंकि इसके वगर जो है, आप इस tool को यूज नहीं कर पाएगे, है ना, तो देखिए मेरे Chrome पे यह क्या हो गया, मेरे Chrome पे यह add हो गया, अभी मैं इ इसी में Google Map सर्च करका आ जाना है, एक्जामपल में, Google Map में यहां पे सर्च कर लेता हूँ, है ना, तो मैं Google Map पे आ जाता हूँ, यहां पे देखिए मैंने Google Map पे आ गया, Google Map पे आने के बाद जो है ना, आप किसी भी business category यहां पे सर्च कर सकते हैं, for an example, मैं यहां पे salon लिखता ने लगे, पहले ऐसे नहीं दिखाई देता है, because यहां पे मेरे Chrome extension में, यह GMB Everywhere का टूल जो है, यहां पे already added है, अब यहां पे आप देख सकते हैं, यहां पे जो जो business यहां पे दिखाई दे रहा है, हर एक business का यहां पे category, यहां पे मैंने salon लिखा, आप dentist लिख सकते हैं, ब्य beauty color लिखा हुआ है, मतलब इसका primary category, beauty color है, यह जो second वाले है, उसके भी primary घरी beauty color है, secondary category में, ब्राइडल शॉप, फेशल सुपा, यह लिखा हुआ रहा है, ये तिसरे में देखिए, इसका primary category, beauty color है, again, इसका secondary category, यहां पे आपको सारे जो दिखाई दे रहे है, उसके साथ साथ बाकी सारे जो जो फिचर्स यहां पर देखिए basic audit का यहां पर tab है इसमें click करेंगे तो इस specific profile का basic audit कर देगा यहां पर teleport लिखा हुआ है उसमें click करेंगे तो आप specific जगा पे कौन से position पर rank कर रहे हैं तो वो भी आपको बता देगा यहां पर आप देख सकते हैं review audit का tab यहां पर आपको enable हो गया और यहां पर पौश्ट इस तरीके से जो है आप किसी बी टेप पर क्लिक करके इसको यूज कर सकते हैं मैं फिर से जो है बेक करता हूं यहां पर बेक करता हूं बेक करका आपको बताना चाहता हूं यहां पर आल्रेडी जो है instruction लिखा हुआ है देखिए सब स जो है Google में आपको redirect कर लेता है तो अगर आप बात में भी करना चाहते हैं जैसे मैंने अभी दिखाया Google में उपन करें अपन करके आपको primary category find out करना है basic audit आपको करना है post audit करना है जो मर्जी करना है कर लीजिए अभी मैं इसका pricing आपको बताने वाला हूँ यहाँ पर देखे प्राइजिंग है सूरु में बता था यह free भी है फ्री में कुछ limited features है और paid भी है तो आपके हिसाब से अगर आप digital marketer हो तो मैं suggest करूंगा आप paid वाले version ले सकते हैं और free trial करके आपको अगर comfortable लेगे तो आप paid में जा सकते हैं pricing यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि free में आपको क्या-क्या features मिलेंगे उसका क्या charges है और यह सारी चीज़े आप देख सकते हैं free में और यहाँ आप देख सकते हैं इसका दो है तो पार यूजर करके है जो थेटी डिलर्स पॉर मन्त है और यहाँ पर क्या-क्या features आपको मिलेंगे यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं similarly यहाँ पर देख सकते हैं 12 डिलर्स के है तो यह monthly annual plan भी है तो अगर पूरे साल के लिए आप ले टूल है और जैसे मैंने शुरू में आपको बताया कि काफी सारे डिजिटल मार्केटर इसको यूज करते हैं आप भी इसको यूज कर सकते हैं थोड़ा सा इसका अगर आप रेटिंग देखोगे तो 4.9 इसका रेटिंग है आउट आप 5 और 70,000 प्लॉस और हैपी GMB यूजर यानि 70,000 प्लॉस लोग इसको यूज करके खुस है तो अच्छा है डेपिनाइडली इसके लिए मैं सजस्ट कर रहा हूँ अगर आपको अच्छा लगा इसको यूज करें तो फ्रेंट्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आप को पसंद आया है प्रीज लाइक कमेंट से हर जरूर करना आप मेंसे बहुत सारे लोग हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए अगर आपको इस लाइब के जिये और कोई टूल्स के बारे में जानकरी चाहिए प्लीज मुझे मैं आपको और दूसरे टूल्स का भी आपको जानकरी दूँगा फिर मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू सो मुझ